यूपीटेट 2021 में आवेदन करने के लिए जाति और निवास प्रमाण पत्र कितने वर्ष पुराना होना चाहिए, इसको लेकर के आप लोग के तमाम कमेंट के माध्यम से प्रश्न आ रहे हैं। इस वीडियो के साथ बने रहेगा। इस वीडियो में हम लोग इसी मुद्दे पर डिटेल में बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पहली बार विजिट करें तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। यूपीटेट 2021 के लिए ONLINE FORM कैसे अप्लाई करना है, इसके रिगार्डिंग एक डेडिकेटेड वीडियो में मैंने स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस को बता रखा है। अगर अभी तक आपने आवेदन नहीं किया है तो उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा ताकि आपके द्वारा किसी फील्ड में कोई भी गड़बड़ी ना हो। इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन आप चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं आपके मेन प्रश्न पर कि जाति और निवास कितना पुराना चाहिए। देखिए, आवेदन करते समय आपसे जाति आपकी पूछी जाएगी, ओबीसी, एससी, एसटी किस से आप बिलोंग करते हैं, लेकिन आपसे जाति प्रमाण पत्र नहीं पूछा जाएगा। कहने का मतलब कि आप जिस भी जाति से बिलोंग करते हैं, आपके पास कितना भी पुराना सर्टिफिकेट क्यों ना हो, वो सब कुछ मान्य होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर नहीं मांगा जा रहा है, सिर्फ आप किस जाति से हैं इसकी सूचना मांगी जा रही है, और निवास का तो बिल्कुल नामो निशान ही कहीं नहीं है। तो आप लोग का कितना भी पुराना है इसको लेकर के भ्रम की स्थिति में ना रहिए। यूपीटेट 2021 में सिर्फ आपसे जाति पूछी जा रही है, आपका प्रमाण पत्र नहीं मांगा जा रहा है, नंबर नहीं मांगा जा रहा है। तो कितना भी पुराना क्यों ना हो वो सब कुछ मान्य है, क्योंकि मांगा ही नहीं जा रहा है। ठीक है, जब आप अपना डाइट से यूपीटेट का सर्टिफिकेट लेने जाएंगे तो उस समय कुछ डाइट के द्वारा जाति प्रमाण पत्र मांगा जाता है, तो उस कंडीशन में आपको वहां पर प्रोड्यूस करना होगा और उसमें भी कोई बाध्यता नहीं है कि कितना पुराना होना चाहिए। तो यहाँ पर पूरा क्लियर हो चुका है कि यूपीटेट 2021 में जाति और निवास को लेकर के कोई भी प्रमाण पत्र नहीं मांगा जा रहा है, कितना भी पुराना हो आपका सब चलेगा। सिर्फ आपसे पूछा जा रहा है कि आप किस जाति से बिलोंग करते हैं, वो सिर्फ आपको भरना है, ओबीसी, एससी, एसटी या फिर जनरल, इसके अलावा कुछ नहीं मांगा जा रहा है। उम्मीद कर रहा हूँ आप सभी के डाउट क्लियर हो गए होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।